फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग साइनोनिम यानी कि साइनो का सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि आपका एसएससी एग्ज़ाम का प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर में जो पूछा गया साइनोनिम होगा वही इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका एंटीपैथी। एंटीपैथी के लिए आपका चार ऑप्शन है, क्लुमसी, डिसलाइक, एनोइंग और एफ्रेड। तो सबसे पहले देखते हैं एंटीपैथी का जो आपका हिंदी word क्या होता है। एंटीपैथी माने होता है घृणा करना, किसी से क्या होता है, घृणा करना होता है। और तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डिसलाइक करना। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी माने डिसलाइक का अर्थ भी होता है घृणा करना। और अब देखते हैं option number A, clumsy. Clumsy क्या होता है? क्लुमसी माने होता है अनाड़ी। क्लुमसी माने क्या होता है, अनाड़ी, यानी कि बिगनर्स भी कह सकते हैं इसको। कोई ऐसा व्यक्ति जो कि किसी काम में बिगनर्स हो, यानी कि नया स्टार्ट ही किया हो, उसे हम लोग क्लुमसी कह सकते हैं। एनोइंग, एनोइंग माने क्या होता है कि किसी को गुस्सा आता है, यानी कि गुस्सा आ जाना, इसे हम लोग कहते हैं एनोइंग, यानी कि गुस्सा आना या जो आपका क्या होता है कि चिढ़ना, गुस्सा आना ही मेन रूप से आप कह सकते हैं। गुस्सा, गुस्सा आना एनोइंग होता है, गुस्सा आना। एफ्रेड क्या होता है? एफ्रेड माने होता है डरना। एफ्रेड माने क्या होता है, डर जाना, किसी चीज़ से डर जाना, यह होता है एफ्रेड। चलिए आइए हम लोग एंटीपैथी का कुछ और word जान लेते हैं, कुछ और सिनोनिम इसका जान लेते हैं। एंटीपैथी को हम लोग और क्या कह सकते हैं, हेट्रेड भी कह सकते हैं। हेट्रेड, हेट्रेड माने भी क्या होता है, किसी से घृणा करना होता है। इनमिटी, इनमिटी क्या होता है, इनमिटी, इनमिटी माने भी क्या होता है, किसी से शत्रुता करना, घृणा करना, द्वेष करना, ये सब आपका इसका साइनोनिम होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट नेक्स्ट आपका देखते हैं नेक्स्ट word क्या है। नेक्स्ट word है आपका क्या चीज़, एप्रिएशन। एप्रिएशन होता है, एप्रिएशन होता है, इसके लिए आपका word क्या है, अवार्ड दिया गया है, करेक्ट है, स्पिरिट है और रिवेंज है। एप्रिएशन का क्या होता है कि आपका छाया, छाया या आपका क्या कह सकते हैं आत्मा, आत्मा, ये इसका हिंदी word होता है। भूत, प्रेत, छाया, आत्मा, ये सब होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्पिरिट। स्पिरिट भी क्या होता है, छाया होता है, आत्मा होता है, भूत प्रेत, इस सबसे रिलेटेड क्या है आपका स्पिरिट है। अवार्ड क्या होता है, अवार्ड जो होता है आपका क्या चीज़, पुरस्कार, पुरस्कार। अवार्ड माने क्या होता है, पुरस्कार करना, अवार्ड करना। ठीक है, और करेक्ट माने क्या होता है, राइट होता है, राइट, करेक्ट, सही, इसे कह सकते हैं। करेक्ट का क्या होगा, साइनो राइट होगा। रिवेंज क्या होता है, रिवेंज माने किसी चीज़ से, किसी से बदला लेना। रिवेंज क्या होता है, बदला लेना, यानी कि किसी से बदला लेना होता है, रिवेंज कहलाता है। ठीक है, तो एप्रिएशन का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्पिरिट हो जाएगा।
कुछ और साइनोनिम इसका देख लेते हैं एप्रिएशन का। एप्रिएशन का आपका साइनोनिम क्या होगा? शैडो भी कह सकते हैं, शैडो। शैडो माने भी क्या होता है? छाया होता है, किसी चीज़ का छाया होता है। इसे एक और सिनोनिम कह सकते हैं घोस्ट। घोस्ट ये सब क्या है? इसका साइनो है, घोस्ट या शैडो या स्पिरिट। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका है क्या चीज़? एजिटेट। एजिटेटेड आपका क्या है? एजिटेटेड है, इसके लिए आपका word दिया गया है स्टील, ग्लूमी, एराउज्ड और बिगनर्स। तो एजिटेटेड माने क्या होता है? एजिटेटेड माने होता है उत्तेजित होना। क्या होता है? उत्तेजित, उत्तेजित, उत्तेजित होना यानी किसी चीज़ को करने के लिए उत्तेजित होना। तो आपका इसका राइट आंसर क्या होगा? एराउज्ड। एराउज्ड क्या होगा? एराउज्ड का अर्थ भी होता है किसी चीज़ को करने के लिए उत्तेजित होना, एक्साइटेड होना, ठीक है। अब यहाँ पे word देखते हैं स्टील। स्टील माने क्या होता है? स्थिर, स्थिर या शांत जो होता है स्टील होता है। ग्लूमी क्या होता है? ग्लूमी माने होता है उदास। ग्लूमी क्या होता है? उदास, या इसे हम लोग सैड भी कह सकते हैं, सैड कह सकते हैं। बिगनर क्या होता है? बिगनर होता है वही आपका नौसिखिया, नौसिखिया यानी कि जो नया नया किसी भी चीज़ में हो तो उसे हम लोग क्या कह सकते हैं? बिगनर कह सकते हैं। तो एजिटेटेड का राइट आंसर क्या हो जाएगा? एराउज्ड आपका राइट आंसर होगा। अब हम लोग देख लेते हैं एजिटेटेड का कुछ और साइनोनिम देख लेते हैं। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? एक्साइटेड भी कह सकते हैं। क्या चीज़? एक्साइटेड भी कह सकते हैं। एक्साइटेड के बाद और क्या कह सकते हैं इसको? एनेक्सियस। एनेक्सियस भी इसे हम लोग एक्साइटेड एनेक्सियस भी कह सकते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एराउज्ड, यानी कि उत्तेजित करना, उकसाना, भड़काना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्या चीज़? एराउज्ड। एराउज्ड माने होता, एराउज्ड है, इसके लिए आपका है डिसचेंट, डिस, डिसेंचेंट है, डिस्करेज है, कीज है और इंसाइट है। तो एराउज्ड माने क्या होता है? अभी हम लोगों ने देखा एराउज्ड माने होता है उकसाना, उकसाना या उत्तेजित करना। क्या चीज़? उत्तेजित, उत्तेजित करना, उत्तेजित करना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका इंसाइट करना, ठीक है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? इंसाइट करना। डिस डिसेंचेंट, डिसेंचेंट माने क्या होता है? तो डिसेंचेंट माने होता है आपका क्या चीज़? सम्मोहित करना, किसी चीज़ को मोह लेना, यानी क्या होता है मोहना, मोहना यानी कि नहीं होता अट्रैक्ट कर लेना, कोई भी चीज़ को अपने तरफ अट्रैक्ट कर लेना। चीज़ माने क्या होता है? चीज़ माने होता है कोई चीज़ को शांत कर देना, शांत करना, या कोई कार्य को क्या करना, रोक देना, रोकना, ये होता है आपका चीज़ होता है। इंसाइट माने हम लोग जान ही गए, उत्तेजित करना, उकसाना, भड़काना, एक्साइट करना होता है। और डिस्करेज, डिस्करेज क्या होता है? डिस्करेज को हम लोग कह सकते हैं कि हतोत्साहित करना, हतोत्साहित, हतोत्साहित करना, एक होता है इनकरेज, इनकरेज क्या था बढ़ावा देना, इसको इनकरेज, इसका साइनोनिम हो सकता है इनकरेज, लेकिन डिस्करेज क्या होगा, एंटोनिम इसका हो जाएगा। तो इसका और कुछ साइनोनिम देख ले सकते हैं। एराउज का क्या होता है, इंसाइट तो एक होता ही है, इसके बाद एक्साइट भी कह सकते हैं, एक्साइट, एक्साइट करना, एक्साइट करना। इसके बाद आपका क्या करना, इनकरेज करना, इनकरेज करना भी, ये सब आपका क्या हो जाएगा, साइनोनिम हो जाएगा। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, option number D. Next question हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका एक्टुएट, एक्टुएट, इसका ऑप्शन दिया है ट्रू, मूव, सेलेक्ट और किल। देखिए एक्टुएट क्या होता है कि किसी को आप उत्तेजित कर रहे हैं कोई कार्य करने के लिए, यानी कि आप इसका भी आप कह सकते हैं तो एक्साइट करना, इंसाइट करना, या आप कह सकते हैं क्या चीज़, एक्टुएट का अर्थ होता है उत्तेजित करना, प्रेरित करना, उकसाना, उकसाना कह सकते हैं, उकसाना, उकसाना या प्रेरित करना भी कह सकते हैं, प्रेरित करना, प्रेरित करना कह सकते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, मूव। अब ऑप्शन क्या देखते हैं, ट्रू माने क्या होता है, ट्रू माने होता है सत्य या राइट भी इसको कह सकते हैं। सेलेक्ट माने क्या होता है, चुनना, सेलेक्ट करना यानी कि चुनना, यानी कि चूज करना। किल माने क्या होता है, किल माने होता है किसी को मारना, मारना का अर्थ होता है किल। तो ऑप्शन के अनुसार हमारा क्या होगा, राइट आंसर आपका मूव ही होगा। मूव माने क्या होता है कि किसी को किसी डायरेक्शन के तरफ प्रेरित करना, यानी कि किसी कार्य को करने के लिए प्रेरित करना, उकसाना होता है। और हम लोग इसका क्या कर सकते हैं, साइनो क्या कर सकते हैं, इसका और साइनो आपका हो सकता है क्या चीज़, इंसाइट करना, इंसाइट करना, इंसाइट करना भी हो सकता है। इसके बाद और क्या हो सकता है, तो आ, आप इसको और एक्टुएट करना भी कर सकते हैं, जो कि आपका पिछला word आया हुआ था, A C T U A T, actuate करना भी कर सकते हैं। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, option number B. Next question देखिए, नेक्स्ट है आपका क्या चीज़, attenuate, attenuate, attenuate के लिए ऑप्शन है आपका वीकेन, एक्सपेंड, स्ट्रेंथन और इंटेंसिफाई। ये सब आप देख सकते हैं कि कौन सा सी एच एस एल में पूछा गया है, 2018 में पूछा गया है। तो ये सब जितना भी क्वेश्चन होगा आपका पूछा हुआ क्वेश्चन होगा। तो एटेंटुएट का क्या होता है कि कमज़ोर बनाना, किसी चीज़ को क्या करना, कमज़ोर बनाना, कमज़ोर बनाना होता है एटेंटुएट। तो वीकेन माने भी होता है आपका क्या चीज़, कमज़ोर बनाना। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। स्ट्रेंथन क्या होता है, स्ट्रेंथन होता है मजबूत बनाना, मजबूत बनाना। स्ट्रेंथन क्या होता है? मजबूत बनाना। एक्सपेंड क्या होता है? एक्सपेंड माना होता है किसी चीज़ का विस्तार करना, विस्तार करना या बढ़ाना, साइज में फैलाना, ये सब कह सकते हैं एक्सपेंड करना। इंटेंसिफाई क्या होता है? इंटेंसिफाई होता है किसी चीज़ की गति को क्या करना, तेज कर देना, गति को क्या करना, तेज करना। इंटेंसिफाई माने होता है अवस्था या गति को क्या करना, तेज कर देना, ठीक है। तो एटेंटुएट का क्या होगा? कमज़ोर बनाने का राइट आंसर होगा आपका वीकेन। इसका कुछ हम लोग साइनोनिम देख लेते हैं। तो एटेंटुएट का आप क्या कह सकते हैं? लीजेन भी कह सकते हैं या रिड्यूस भी कह सकते हैं, रिड्यूस करना, रिड्यूस करना, मिनिमाइज करना, मिनिमाइज करना भी कह सकते हैं, रिड्यूस करना भी कह सकते हैं, वीकेन करना भी कह सकते हैं, कमज़ोर बनाना कह सकते हैं, किसी चीज़ की मात्रा में घटाना होता है, डिक्रीज करना भी कह सकते हैं, डिक्रीज करना भी कह सकते हैं। ये सब आपका क्या हो जाएगा, इसका साइनोनिम हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका क्या चीज़, एमेंड करना। एमेंड, एमेंड कर लिया ऑप्शन है आपका इम्पेयर, अल्टर, रिड्यूस और वर्सेन। एमेंड करना क्या होता है? एमेंडमेंट आप सुना हो, सुने होइएगा, संविधान में क्या होता है, एमेंडमेंट होता है, यानी कि संशोधन करना, सुधार करना, सुधार करना या संशोधन, सुधार या संशोधन करना क्या होता है, संशोधन। संविधान में समय समय पर क्या होता है, संशोधन किया जाता है, सुधार किया जाता है उसको। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, अल्टर करना, ठीक है। अल्टर माने भी वही होता है आपका किसी चीज़ के जगह पर अल्टरनेट यानी कि चेंजिंग कर देना, सुधार कर देना, संशोधन कर देना। ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। इम्पेयर क्या होता है, पेयर और इम लग गया, यानी कि पेयर को क्या होता है, इम्पेयर कर देना, यानी कि आप इसको कह सकते हैं क्या चीज़ कि बिगाड़ देना। सबसे पहले देखिए यहाँ पे पेयर था और उसको आप इम लगा दिए, यानी कि इम्पेयर कर देना, इसको क्या कह सकते हैं, बिगाड़ देना, बिगाड़ देना, यानी कि बढ़िया था उसको आप खराब कर दिए। रिड्यूस माने क्या होता है, रिड्यूस माने होता है घटा देना, कम कर देना, रिड्यूस माने कम करना, ठीक है। रिड्यूस माने क्या होता है, कम करना। और वर्सेन माने क्या होता है, खराब कर देना, यानी कि बुरा तो है ही, उसको और बुरा कर देना, यानी कि बदतर कर देना, बदतर, बदतर स्थिति में उसको ला देना, बदतर स्थिति, ठीक है। यानी कि बुरा तो था ही, वर्सेन माने क्या होता है, बुरा से और बुरा कर देना, यही होता है वर्सेन। तो राइट आंसर क्या होगा, एमेंड का हो जाएगा अल्टर। अब एमेंड का कुछ और जो आपका क्या है साइनो देख लेते हैं। तो एमेंड का आप कह सकते हैं क्या जी, इमेंड होता है, इमेंड भी इसका एक क्या साइनोनिम होता है, इमेंड, इमेंड होता है। इसके बाद आप इसको क्या कह सकते हैं, करेक्ट करना भी कह सकते हैं। क्या चीज़, करेक्ट करना भी कह सकते हैं, सुधार करना, करेक्ट करना होता है। और राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका आउ, ए डब्ल्यू ई, आउ होता है। इसके लिए ऑप्शन है आपका expectation, admiration, familiarity and calmness, ठीक है। तो आउ क्या होता है, आदर करना, किसी भी, किसी को क्या करना, रिस्पेक्ट करना, आदर करना, आदर, आदर युक्त यानी कि श्रद्धा, श्रद्धा का जो भाव होता है उसे हम लोग कह सकते हैं श्रद्धा। तो ये होता है आउ, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, एडमायरेशन यानी कि किसी को प्रशंसा करना, प्रशंसा भी आप कह सकते हैं, प्रशंसा करना, ठीक है। और एक्सपेक्टेशन क्या होता है, एक्सपेक्टेशन यहाँ पे देखते हैं, एक्सपेक्टेशन, एक्सपेक्ट करना यानी कि किसी चीज़ से अनुमान लगाना। एक्सपेक्ट करना क्या होता है आपका, इसे कह सकते हैं उम्मीद करना कह सकते हैं, उम्मीद कर सकते हैं आप, उम्मीद करना कह सकते हैं, एक्सपेक्ट करना। ये आपका एक फैमिलियरिटी, फैमिलियरिटी क्या होता है, किसी से जान पहचान हो जाना यानी फैमिलियर हो जाना, यानी कि किसी से पहचान हो जाना, पहचान कह सकते हैं, पहचान, पहचान होना, फैमिलियर होना, ठीक है। एक आपका आता है कामनेस, कामनेस का होता है क्या होता है, शांति। कामनेस तो होता है क्या चीज़, शांति की जो स्थिति होता है उसे हम लोग कहते हैं कामनेस, ठीक है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, एडमायरेशन होगा, यानी कि प्रशंसा करना होता है, आउ, आदर, श्रद्धा, ये सब होता है। इसका और साइनोनिम अगर देखना चाहते हैं तो और साइनोनिम इसका क्या हो जाएगा, तो रिवरेंस भी कह सकते हैं, यानी कि वेनिटेशन, रेस्पेक्ट, रेस्पेक्ट कह सकते हैं, रेस्पेक्ट कह सकते हैं। इसके बाद आप क्या कह सकते हैं, रिफरेंस भी कह सकते हैं, रिफरेंस भी कह सकते हैं। तो एडमायरेशन इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एट्रोसिटी, एट्रोसिटी क्या होता है, सबसे पहले ऑप्शन देख लेते हैं, डिफिकल्टी, साई, बर्बेरिटी और ग्लूमी। तो एट्रोसिटी क्या होता है कि आपका बर्बरता यानी कि होता है क्रूरता की स्थिति, क्रूरता, क्रूरता की स्थिति, क्रूअल, अमानवीयता वाला स्थिति होता है, एक ऐसा माने कि नृशंस, पाप, ये होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी इसका राइट आंसर होगा, बर्बेरिटी। बर्बेरिटी भी वही होता है, क्रूरता, क्रूल, एट्रोसिटी, ठीक है। डिफिकल्टी क्या होता है, डिफिकल्टी माने होता है क्या चीज़, समस्या। डिफिकल्ट माने क्या होता है, कठिन, कठिन या समस्या कह सकते हैं, समस्या, ये आपका क्या होता है, डिफिकल्टी होता है। साई माने क्या होता है, साई माने होता है लज्जा, यानी कि कोई लज्जा या डरपोक व्यक्ति को हम लोग कह सकते हैं साई, यानी कि लज्जा, ठीक है। साई माने क्या होता है, लज्जा। एक ग्लूमी, ग्लूमी माने क्या होता है, उदास। ग्लूमी क्या होता है, उदास व्यक्ति, या आप इसको सैड व्यक्ति भी कह सकते हैं, ठीक है। एट्रोसिटी क्या हो गया, बर्बेरिटी हो गया, यानी कि क्रूरता, नृशंस, पाप हो गया। इसका अगर आप साइनोनिम देखें तो क्या होगा, क्रूअलिटी, क्या होगा, क्रूअलिटी भी हो सकता है। इसके बाद आप क्या कह सकते हैं, इनॉर्मिटी या इनह्यूमैनिटी, जो ह्यूमन जैसा व्यवहार ना करे, इनह्यूमैनिटी, इन इनह्यूमैनिटी यानी कि जिसका व्यवहार जो है ह्यूमन जैसा ना हो, इसे हम लोग कह सकते हैं इनह्यूमैनिटी, ठीक है। आ, तो राइट आंसर आपका क्या हो गया, option number B barbarity. Next question देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, एडवर्सिटी। एडवर्सिटी है आपका, इसका ऑप्शन क्या है, चांस, कैपेसिटी, जॉय और मिसफॉर्चून। तो एडवर्सिटी क्या होता है, विपत्ति। एडवर्स एडवर्सिटी का अर्थ क्या होता है, विपत्ति। एडवर्सिटी विपत्ति या तंगी हालत, तंगी हालत, तंगी हालत भी इसे कह सकते हैं। तो इसका क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी मिसफॉर्चून हो जाएगा, यानी कि दुर्भाग्य, दुर्भाग्य इसका राइट, दुर्भाग्य, दुर्भाग्य इसे कह सकते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो गया, मिसफॉर्चून। एक आपका आता है चांस, चांस माने क्या होता है, अवसर। चांस माने क्या होता है, अवसर। कैपेसिटी माने क्या होता है, क्षमता। कैपेसिटी माने होता है आपका किसी चीज़ का क्षमता कह सकते हैं। और जॉय माने क्या होता है, आनंद, आनंद। जॉय माने क्या होता है, आनंद। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, एडवर्सिटी के लिए आपका क्या होगा, मिसफॉर्चून राइट आंसर हो जाएगा। इसका और सिनोनिम आप देख सकते हैं, एडवर्सिटी का क्या होता है, माइजरी भी कह सकते हैं, माइजरी भी कह सकते हैं। इसके बाद और आप क्या कह सकते हैं, क्लेमाइटी। क्लेमाइटी माने क्या होता है, आपदा। क्लेमाइटी भी आप इसको कह सकते हैं। और इसको क्या कह सकते हैं, ill fortune, ill ill fortune भी कह सकते हैं, इल फॉर्चून, इल फॉर्चून भी कह सकते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, मिस फॉर्चून राइट आंसर होगा। तो ये थे आज का आपका दस word. अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।